हाय एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि नीट का रिज़ल्ट जो है अनाउंस हो चुका है और सुप्रीम कोर्ट का भी जो है फाइनल जजमेंट आ चुका है कि अब कोई रीनीट नहीं होगा। तो दोस्तों अब हम सारे ही स्टूडेंट जितने के जो भी सेफ स्कोर हैं वो अपना हिसाब लगा रहे होंगे काउंसलिंग का, काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी और उसमें क्या क्या प्रोसीजर रहेगा, क्या डॉक्यूमेंट वेरीफि क्या डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे और क्या क्या चीज़ रिक्वायरमेंट होती हैं जो हमें काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले हमें पता होनी चाहिए। तो दोस्तों आज मैं जो हमारा यू मेनली जो है उत्तर प्रदेश की जो काउंसलिंग का ब्रोचर आ चुका है उसको डिस्कस करूँगा, जितना हो सकेगा उसे डिकोड करने की कोशिश करूँगा। अगर फिर भी आपके कुछ डाउट होता है तो आप कमेंट में डायरेक्टली लिख सकते हैं या मेरे नंबर पर मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। डायरेक्ट ट्वेंटी फोर इंटू सेवन में अवेलेबल रहूँगा और सारे डाउट आपके क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश नीट काउंसलिंग की, तो उन्होंने सबसे पहले ये बताया है कि हमारी काउंसलिंग जो है किस किस स्टेप में चलेगी। तो उन्होंने सबसे पहले जो हमारा बताया है, इन्होंने बताया है कि जो इसके जो स्टेप रहेंगे नीट की काउंसलिंग के, वो स्टेप रहेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो होगा, सबसे पहले बस हमारा हमें रजिस्ट्रेशन करना होता। सबसे पहले हमें क्या होता है, रजिस्ट्रेशन करना होता है, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन किस पर होगा, तो इन्होंने वेबसाइट भी, ऑफिशियल वेबसाइट जो उत्तर प्रदेश की होती है काउंसलिंग की, वो तो है W W W dot U P NEET dot G O V dot in. ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट होती है जहाँ पर उत्तर प्रदेश स्टेट की काउंसलिंग होती है। अब पहले स्टेप हमारे पास क्या हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया। फिर दूसरा स्टेप जो हमारे पास आता है, दूसरा स्टेप हमारे पास आता है किस चीज़ का, रजिस्ट्रेशन फीस डिपॉजिट। रजिस्ट्रेशन हमने कर लिया, अब उसकी फ़ीस डिपॉजिट होती है, वो मैं अभी नीचे डिस्कस करूँगा कि तुम्हारे बी डी एस का करना है तो उसकी कितनी फ़ीस रहेगी रजिस्ट्रेशन की, और अगर प्राइवेट का, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए करना है तो उसकी कितनी फ़ीस रहेगी, सबका भी डिस्कस करूँगा नीचे। फिर हमारे पास थर्ड स्टेप जो होता है, तो थर्ड स्टेप हमारे पास होता है, वो होता है सिक्योरिटी मनी का। अब सिक्योरिटी मनी कितनी कितनी होगी, बी डी एस में कितनी होगी और mbbs में कितनी होगी, और ये कब करनी है, कैसा करनी है, वो सारा मैं अभी नीचे डिस्कस करूँगा। अब हमारा फोर्थ स्टेप जो होता है, फोर्थ स्टेप हमारे पास होता है ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो दोस्तों ये अब तक जो काउंसलिंग होती थी लास्ट ईयर्स में जितनी हो चुकी हैं, तो उसमें ये होता था कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते थे वो हमारे फिजिकल वेरिफिकेशन में कॉलेज वाले करते थे, कॉलेज वाले करते थे बस। उसमें जो है तुम्हारा जो स्कोर कार्ड वगैरह भी अपलोड नहीं, नहीं होता था, वो भी सिर्फ तुम्हारे क्या था डिटेल फिल हो जाती थी, आधार कार्ड वगैरह ये सारी फिल हो जाती थी पहले। लेकिन अब जो किया है इन्होंने इस साल जो एक नया रूल आया है उसके अकॉर्डिंग ये है कि जितने भी तुम्हारे डॉक्यूमेंट होंगे, जैसे तुम्हारे टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आधार कार्ड और, और बाकी तुम्हारा रिजर्वेशन के जितने भी सर्टिफिकेट होते हैं, वो सारे डॉक्यूमेंट अब ऑनलाइन वेरीफाई कर लिए जाएंगे। किसके द्वारा, एम सी जो भी कंडक्टिंग बॉडी है हमारे एग्जाम को कराएगी, काउंसलिंग हमारी कराती है, जो भी कंडक्टिंग बॉडी होती है, ये वेरीफाई ऑनलाइन हो जाएंगे। इससे जो है ज़्यादा मैस नहीं होगा कि भाई इतना टाइम मिलेगा रिपोर्टिंग में, ये होगा वो होगा। ड्रामा बहुत सारे चलते थे कि पहले कुछ बंदों की सीट मिल जाती थी, फिर जब डॉक्यूमेंट जो वेरीफाई कराते थे तो उसमें बहुत सारे ऐसे होते थे कि वो जो है इन एलिजिबल होते थे, तो इसकी वजह से उन्हें कैंसिल कर दिया जाता था, तो टाइम ज़्यादा ख़राब होता था। तो अब जिसमें भी गड़बड़ होगी वो पहले ही यहीं इसी स्टेप में जो है बंदे को ऑनलाइन जो वेरिफिकेशन होगा उसमें ही डिस्कार्ड कर दिया जाएगा राउंड काउंसलिंग से। हमारा फिफ्थ स्टेप की हम बात करते हैं, जैसा हमारे पास ये स्टार्ट हो जाती है हमारे पास ऑनलाइन डॉक्यूमेंट हमें वेरिफिकेशन होगी, अगर डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए सही से तो फिर हमारे स्टेप जो हमारे पास जो सिक्स स्टेप होता है, तो ये फिफ्थ स्टेप जो है हमारे पास वो है मेरिट डिक्लेरेशन। अब मेरिट लिस्ट क्या होती है? मेरिट लिस्ट ये होती है कि जैसे हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया, सिक्योरिटी मनी सबमिट कर दी, उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा तो एक लिस्ट बनती है स्टेट वाइज बच्चों की कि इस, इस के हमारे यूपी में कि सब वन रैंक किसकी होगी, सेकंड रैंक किसकी होगी, और जो भी तुम्हारे मार्क्स हैं, जो भी तुम्हारी ऑल इंडिया रैंक है, उस वो रैंक तो आएगी आएगी, लेकिन यूपी में तुम कहाँ लाई कर रहे हो वो हमें इस मेरिट लिस्ट में पता लगता है, कहाँ राय कहाँ तुम लाई कर रहे हो। फिर उससे तुम अपना हिसाब लगा सकते हो कि टोटल सीटें हमारे यूपी में कितनी है, फिर अगर रिजर्वेशन हमारे पास है तो उसका रिजर्वेशन कितना आएगा, फिर हमारी क्या उम्मीद है मिलने की सीट। फिर हमारे पास सिक्स स्टेप होता है चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग का हो जाता है ये। अब चॉइस फिलिंग और लॉकिंग क्या होता है कि जैसे हमें कॉलेज सिलेक्ट करने हैं, सिलेक्ट कौन कौन सा कॉलेज हमें लेना है, तो हमें प्रेफरेंस लिस्ट बनानी पड़ती है, हमें प्रेफरेंस लिस्ट बनानी पड़ती है, तो उसे हम कहते हैं चॉइस फिलिंग। और लॉकिंग क्या होता है कि फाइनल जब हमारी लिस्ट बन जाती है तो हमें लॉक करना कंपलसरी रहता है उसके लिए। फिर हमारे पास जो सेवन्थ स्टेप होगा, तो सेवन्थ स्टेप हमारे पास रिजल्ट डिक्लेरेशन का। अब रिजल्ट डिक्लेरेशन क्या है, जैसे हमारे मेरिट लिस्ट आ गई थी, चॉइस फिर तुमने कर ली थी, तो फिर रिजल्ट डिक्लेयर होगा। रिजल्ट डिक्लेयर का मतलब यह है कि इस इसमें ये बता दिया जाएगा कौन से बंदे को कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, सारे आ जाएंगे। अलॉटमेंट लेटर को जाकर जहाँ भी तुमने रजिस्ट्रेशन किया होगा, अपनी वेबसाइट बनाई होगी, उस वेबसाइट पर तुम्हारे पेज पर एक लेटर आएगा जो जिसमें लिखा हुआ होगा कि इस बंदे को ये वाली सीट अलॉट हो गई, ये कॉलेज अलॉट हो गया, तो उसे हमें डाउनलोड करना होता है। उसके बाद फिजिकल वेरिफिकेशन हमें उसे दिखाना होता है, फिर जो है फिजिकल वेरिफिकेशन के थ्रू हमारा क्या एडमिशन हो जाएगा। ये है दोस्तों पूरा स्टेप काउंसलिंग में क्या क्या होगा यूपी की। यही सेम ऐसा है, यही यूपी का और ऑल इंडिया की हम बात करें वो भी सेम यही सारे स्टेप होने हैं, सारे के सारे यही स्टेप होंगे। अब थोड़ा ब्रीफली जो इसमें थोड़ा थोड़ा इसमें है वो मैं बता देता हूँ आपको कैसे कैसे क्या है मामला। अगर दोस्तों हम रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं, अगर हम रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करते हैं तो रजिस्ट्रेशन में जो है हमारे पास फ़ीस रहती है। सबसे पहली बात किस चीज़ की फ़ीस की बात आती है कि कितनी फ़ीस हमारी होगी। तो दोस्तों अगर हम बात करें जैसे हमारे पास राउंड कितने होंगे, हमारे पास जो है इसके चार राउंड होंगे, यूपी की काउंसलिंग के चार राउंड होंगे। हमारे फर्स्ट होगा, सेकंड होगा, थर्ड होगा और हमारे पास फोर्थ राउंड होगा, ठीक है। अभी जो, जो अब ये तीन राउंड है, ये वाले तीन राउंड ये है नॉर्मल राउंड, ये हमारे पास क्या है नॉर्मल राउंड है, ठीक है। अब ये हमारा फोर्थ राउंड जो है, ये फोर्थ राउंड होगा हमारे पास स्पेशल राउंड, जिसे हम बोलते हैं stray vacancy, stray vacancy round.
अब दोस्तों अब दो राउंड हैं, अब दोनों ही राउंड का एक हमारे पास ये जो नॉर्मल राउंड है इसके लिए भी रजिस्ट्रेशन अलग होगा फ्रेश, और एक इसके लिए भी रजिस्ट्रेशन फ्रेश होगा, दोनों ही राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन फ्रेश होगा। अगर हम इस राउंड की अगर बात करते हैं तो इस राउंड की जो फ़ीस है हमारे, किसकी बात करूँ मैं, यूपी की बात करूँ ना कि उसकी ऑल इंडिया काउंसिल की, यूपी की अगर हम बात करता हूँ तो इसकी फ़ीस कितनी है, दो हज़ार फ़ीस है। किसकी हो गई, नॉर्मल की अगर हम बात करते हैं फर्स्ट सेकंड और थर्ड राउंड की फ़ीस कितनी होगी, दो हज़ार हो गई। अगर मैं स्टे वैकेंसी की बात करता हूँ तो स्टे वैकेंसी राउंड की जो फ़ीस होगी वो हमारे पास कितनी है, एक हज़ार है। अब दोस्तों ये क्लियर बता देता हूँ कि हमारे पास एक रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है, एक सिक्योरिटी मनी फ़ीस होती है। रजिस्ट्रेशन फ़ीस बिल्कुल अलग होती है और सिक्योरिटी मनी फ़ीस जो होती है वो बिल्कुल अलग होती है। अब जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है ये होती है कितनी, क्या होती है, ये होती है नॉन रिफंडेबल, कि एडमिशन हो या नहीं हो ये फ़ीस जो है रिफंडेबल नहीं होती, नॉन रिफंडेबल होती है वाली फ़ीस हमारे पास, सही है। अब नॉन रिफंडेबल फ़ीस होती है हमारे पास, ये सारी बातें हो गई, दो हज़ार हो गई और उसकी एक हज़ार हो गई स्टे वैकेंसी राउंड की, दोनों का अलग अलग हमारा रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। अब अब रजिस्ट्रेशन में क्या होता है, वही तुम्हारी जो मेन तुम्हारी जो है जनरल डिटेल पूछी जाती है, तुम्हारी प्रोफाइल पूछी जाती है, क्या क्या नाम वगैरह, फादर वादर, ये सारी चीज़ें सब कुछ होता है। फिर डॉक्यूमेंट अपलोड होते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं, वो थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ। मेनली यहाँ पर हमने डिस्कस किया, डिस्कस हमने यहाँ पर है फ़ीस डिस्कस की हमने, रजिस्ट्रेशन फ़ीस कितनी है, ठीक है। हम सेकंड स्टेप की बात करते हैं। अगर हम सेकंड स्टेप की बात करते हैं तो सेकंड स्टेप में हमारे पास रजिस्ट्रेशन फ़ीस तो मैंने ऊपर ऑलरेडी डिस्कस कर दी है, तो इसे जो है हम क्या कर देते हैं कि already done, registration fees already मैंने डिस्कस कर दी है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन फ़ीस ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक। अब हम नेक्स्ट स्टेप की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट स्टेप हमारे पास सिक्योरिटी मनी की बात आ जाती है। अब दोस्तों सिक्योरिटी मनी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जो उसका हमें हो पहले भी मतलब इंतज़ाम करना पड़ता है कि सिक्योरिटी मनी का कितनी होती है, मैं आपको डिस्कस बताता हूँ इसके बारे में। अगर हम गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बात करते हैं, M B B S, M B B S government medical college की अगर मैं बात करते हैं, जो इस बार हमारी फ़ीस रहेगी कितनी रहेगी, वो हमारे पास कहेगी थर्टी थाउजेंड रहेगी। कितनी? थर्टी थाउजेंड फ़ीस हमारे पास सिक्योरिटी मनी हमें सबमिट करनी होती है। और वहीं ये किसके लिए, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए। अगर हम प्राइवेट की अगर मैं बात करता हूँ, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की बात करता हूँ तो इसकी रहेगी टू लाख, ठीक, सही है। अगर मैं बात की ये किसके लिए है, ये है हमारे पास एम बी बी एस के लिए। अगर मैं बात करता हूँ किसके लिए, बी डी एस के लिए, तो इसकी रहती है कितनी, वन लाख। किसके लिए, यह है बी डी एस के लिए, ठीक है।
अब देखो इसका मसला बताता हूँ, सिक्योरिटी मनी क्या होती है। सिक्योरिटी मनी एक सिक्योरिटी के तौर पर सबमिट की जाती है ताकि जो है बंदा हमारा टाइम वेस्ट ना रहे, टाइम वेस्ट ना करे। अब सिक्योरिटी मनी क्या होती है? सिक्योरिटी मनी जैसे हमारे पास अगर एडमिशन हो जाता है बंदे का, चाहे वो बीडीएस में ले, mbbs में ले, किसी में भी अगर एडमिशन हो सक्सेसफुल हो जाता है उस बंदे का, तो उसकी जो सिक्योरिटी मनी होती है रिफंडेबल हो जाती है। कितनी रिफंडेबल है? हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल हो जाती है। अगर किसी भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में उसका एडमिशन होता है, गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, किसी भी में अगर एडमिशन लेता है तो उसकी जो है ये हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल होती है, हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल होती है। अब जैसे लास्ट ईयर मैंने बीडीएस में एडमिशन लिया था तो मेरा जो एडमिशन हुआ था ग्यारह सितंबर को एडमिशन हुआ था, तो उसकी जो रिफंडेबल फ़ीस हमारे पास आई थी हंड्रेड परसेंट आ गई थी, जो मेरी सिक्योरिटी मनी सबमिट हुई थी। मैंने ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू लिया था तो उसमें टेन थाउजेंड होती है सबमिट। इस बार देखते कितनी होगी, लास्ट ईयर टेन थाउजेंड हुई थी, तो वो टोटली जो है करीब मेरी जो है अप्रैल के आसपास वो जो है आ गई थी, हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल हो गई थी। इसकी बात हो गई है, ठीक है। अब दो तीन इसके रूल रहते हैं, रूल मैं बता आगे बताऊँ, यही बता देता हूँ। चलो जो रूल इसके हैं, सिक्योरिटी मनी के रूल क्या क्या हैं। अब सिक्योरिटी मनी के रूल हमारे पास ये हैं कि जैसे मान के चलो कितने राउंड हुए, मैं तीन राउंड हुए हमारे पास, फर्स्ट सेकेंड थर्ड राउंड हुए। इन तीनों राउंड में से अगर किसी भी स्टूडेंट को कॉलेज मिलता है, इन तीनों राउंड में किसी भी स्टूडेंट को कॉलेज मिलता है और वो एडमिशन नहीं लेता है, कॉलेज मिल गया, अलॉट हो गया, लेकिन उसने एडमिशन नहीं लिया, तो अब इसकी सिक्योरिटी मनी जो है क्या जब्त कर ली जाएगी, मतलब ख़त्म कर दी जाएगी। इसकी सिक्योरिटी मनी जो है जब्त कर ली जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। एडमिशन लेना कंपलसरी होता है। और वही हमारे पास हिसाब है, ये तो हमारे पास ये हो गए कि क्या बोलते हैं, हम अपग्रेडेशन के लिए डाल सकते हैं इन वाले राउंड में, उसके लिए एडमिशन नहीं लेंगे तो ख़त्म हो जाएगी। और फिर मसला आता है तुम्हारे पास स्टे वैकेंसी राउंड का। स्टे वैकेंसी राउंड में हमारे पास क्या होता है, स्टे वैकेंसी राउंड में आई थिंक मैं कंफर्म नहीं हूँ, इसमें सिक्योरिटी मनी जो है अगर एडमिशन हो या नहीं हो, इसमें सिक्योरिटी मनी शायद मतलब नहीं रिफंडेबल नहीं होती है। रिफंडेबल जो है फर्स्ट सेकंड और थर्ड राउंड में रिफंडेबल होती है, स्टे वैकेंसी राउंड में रिफंडेबल नहीं होती, चाहे सीट मिलो या मत मिलो। और first second round, first second and third round में अगर हाँ सीट नहीं मिलती है तो आपको जो है रिफंडेबल हो जाती है पूरी हंड्रेड परसेंट। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या है, तो जो इन्होंने काउंसिलिंग के ब्रोचर में आए हैं तो उसके ब्रोचर में चार डॉक्यूमेंट इन्होंने दिए हैं जो उन्होंने मेंशन किए थे क्लियरली। तो उसमें क्या था, तो उसमें जो है एक सबसे अगर हम पहली नंबर की बात करें तो वो है हाई स्कूल की मार्कशीट।
हाई स्कूल हो गया। अगर हम दूसरे नंबर की बात करें तो ट्वेल्थ की मार्कशीट। अगर हम तीसरे नंबर की बात करें तो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट, रिजर्वेशन सर्टिफिकेट जो भी एप्लीकेबल है, जैसे E W S, O B C, C W और तुम्हारे एन सी सी, जो भी एप्लीकेबल होते हैं सारे के सारे जो है तैयार हुए होने चाहिए। और कुछ उसकी जो है जैसे शायद ओ बी सी की होती है नहीं होती, लेकिन ई डब्ल्यू एस की मुझे कंफर्म है कि ई डब्ल्यू एस जो है एक अप्रैल सन दो हज़ार चौबीस के बाद का बना हुआ होना चाहिए। इससे पहले का अगर बना हुआ होगा तो वो जो है एप्लीकेबल नहीं होगा, हमें दोबारा बनवाना पड़ेगा और दिक्कत आ सकती है, इसलिए उन्होंने मेंशन कर दिया पहले ही कि अगर इससे पहले का बना हुआ है तो उसे दोबारा कराएँ, वरना जो है उसे मानना अगर ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगी उसे एप्लीकेबल नहीं होगा, जो है उसे कैंसिल रिजेक्ट कर देंगे उस डॉक्यूमेंट को और आप अपलोड करेंगे तो। तो कितने चार डॉक्यूमेंट हमारे पास, चार चार डॉक्यूमेंट उसने बताए थे, तीन ही हो चुके हैं। अब चौथे की अगर हम बात करते हैं वो होता है domicile certificate. Domicile certificate, domicile certificate क्या होता है, अगर हिंदी में इसकी हम बात करते हैं, हिंदी में इसे कहते हैं मूल्य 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 निवास प्रमाण पत्र कहते हैं इसे। ये उससे बन जाता है तुम्हारा, चाहे किसी साइबर कैफे वाले से बनवा सकते हो वरना तहसील से बनवा सकते हो जाके। इसमें वही सब कुछ लिखा होता है कि बंदा यूपी का रहने वाला है और नाम वगैरह सारी चीज़ें, ठीक है। ये तुम्हारे डॉक्यूमेंट की बात हो गई चार की। अब नेक्स्ट की हम बात करते हैं मेरिट लिस्ट क्या होती है। तो यार थोड़ा इसका मैं रिव्यू आपको ऊपर भी दिया था कि मेरिट लिस्ट क्या होती है। मेरिट लिस्ट ये होती है जैसे हमारा रजिस्ट्रेशन हुआ, रजिस्ट्रेशन हुआ, फीस सबमिट की हमने रजिस्ट्रेशन की, उसके बाद सिक्योरिटी मनी सबमिट हुई, सिक्योरिटी मनी सबमिट हुई, उसके बाद तुम्हारे पास क्या सिक्योरिटी मनी सबमिट कर दी, इसके बाद हमारे पास मेरिट लिस्ट आती है। मेरिट लिस्ट, अब मेरिट लिस्ट क्या है? मेरिट लिस्ट दोस्तों ये बताती है कि जैसे तुम्हारी एक आती ऑल इंडिया रैंक, एक होती A I R, A I R वो क्या बताती है पूरे इंडिया में तुम्हारी रैंक कहाँ कहाँ है, ठीक है। अब इस मेरिट लिस्ट में ए आई आर तो आती आती साइड में लिखो, फिर ये आती है कि यूपी में किस रैंक पर आप, किस रैंक पर आप लाई कर रहे हो, आप लाई कर रहे हो। ये हमारा किससे पता लगा? मेरिट लिस्ट से पता लगता। अब जैसे हम यूपी की अगर मैं बात करता हूँ, यूपी की अगर मैं बात करता हूँ तो यूपी में अब जो जैसे हमें पता कितने शायद छः या सात कॉलेज जो है न्यू ऐड हुए हैं, न्यू ऐड हुए हैं, ठीक है। अब उसमें टोटल सीटें जो अब हो चुकी हैं यूपी में, टोटल सीट्स जो यूपी में हो चुकी है वो होगी पैंतालीस सौ पचास, साढ़े पैंतालीस सौ सीटें हमारे पास टोटल यूपी में सीट्स हैं, ठीक है। अब इसमें कितनी रहती है, जब हम हम उत्तर प्रदेश काउंसलिंग से जब जाते हैं तो 85% रिजर्वेशन रहता है स्टेट काउंसलिंग का, ठीक है। तो इसके हिसाब से हम 85 हम निकालेंगे तो अड़ता अड़तीस सौ उनचास आई थिंक इतना ही बैठेगा, एक बार देख लेता हूँ कंफर्म करके।
हाँ सही, अड़तीस सौ उनचास सीटें हमारे किसमें, यूपी के कोटे में आती हैं। यूपी कोटे में कितनी सीटें बचती हैं हमारे पास, अड़तालीस सौ उनचास सीटें बचती हैं। अगर मान के चलो हम ई डब्ल्यू एस का हमें चेक करना है कि हमारी रैंक उससे पता लग गई हमें मेरिट लिस्ट से, हमें भी ये अंदाज़ा लगाना कि हमें सीट मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी। अड़तीस सौ उनचास सीटें बचेंगी स्टेट कोटे से, इसका हम टेन परसेंट अगर हम निकालते हैं तो टेन परसेंट कितना आएगा, तो करीब इसका जब टेन परसेंट मान के इस अड़तीस सौ अगर मान के चलें तो तीन सौ चौरासी ही मान के चलो, तीन सौ अस्सी की सीटें आसपास हो गई, ठीक है। अब तीन सौ अस्सी सीटें जो है किसके लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए। अब तुम देख लो ई डब्ल्यू एस रैंक तुम्हारी तीन सौ अस्सी के अंडर में होगी तो मतलब चांसेस तुम्हारे हंड्रेड परसेंट मिलने की सीट मिल जाएगी। तो ये किसका, ये था ओवरव्यू सीट का, ठीक है। अब चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की बात करते हैं तो चॉइस फिलिंग क्या होती है, प्रेफरेंस लिस्ट होती है। प्रेफरेंस लिस्ट किसकी, कॉलेजेस की, कि हमें कौन सी प्रायोरिटी देनी है कॉलेज को, कौन सा हमें कॉलेज फर्स्ट मतलब पहली प्रायोरिटी पे देना, फिर दूसरे पर सेकंड, ये सारी होती है। और लॉकिंग क्या होता है, लॉकिंग दोस्तों ये होता है कि जैसे तुम्हारे पास दो तीन दिन का टाइम मिलता चॉइस फिल करने का, उसके बाद फिल कर लिया आपने, एक लिस्ट बना ली, उसके बाद लॉक करना कंपलसरी होता। अगर आप लॉक नहीं करेंगे, इस बार मतलब लिखते नहीं थे, लेकिन इस बार मैंने ब्रोचर में पढ़ा है, उसमें उन्होंने लिखा है कि लॉक करना जो है कंपलसरी हर किसी के लिए। अगर आप लॉक नहीं करेंगे तो दिक्कत हो सकती है आपको सीट मिलने में। तो आप फिल करेंगे, फिल करने के बाद फाइनल डिसीजन करने के बाद कि हाँ यही कंफर्म है, तो उसके बाद लॉक कर सकते हैं आप। तो चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की बात होगी। नेक्स्ट की हम बात करें रिजल्ट डिक्लेरेशन की। अब रिजल्ट डिक्लेरेशन क्या होता है, जब सारी चीज़ें हो गई तो हमारे पास दो तीन बाद रिजल्ट डिक्लेयर होगा। अब रिजल्ट डिक्लेयर में होगा किस बंदे को, किस रैंक वाले को कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ। क्या होता है, ये होता है कॉलेज अलॉटमेंट, यहाँ से पता लगता है, हाँ कॉलेज अलॉटमेंट पता लगता है कौन सा कॉलेज किसे मिला और, और कौन सी प्रेफरेंस मिली, विच प्रेफरेंस, कौन सी प्रेफरेंस उसे मिली। नंबर जब तुमने मान के चलो पहला के जी एम सी डाला था, उसके बाद एल एल आर एम डाला था, तो कौन सी प्रेफरेंस ये हमें पता लग जाता है मिली। उसके बाद क्या होता है, अलॉटमेंट लेटर होता है। तो अलॉटमेंट जैसे तुम अपना एक पोर्टल बनाओगे वेबसाइट पर, कौन सी पे, U P NEET dot G O V dot in पर आप एक पोर्टल जब बनेगा तो उस पर हमारे पास अलॉटमेंट लेटर आ जाता है, जो वो हमें डाउनलोड करना होता है। डाउनलोड कर कर हमें सबमिट करना होता है। हम फिजिकल वेरिफिकेशन जब कराते हैं किसमें, कॉलेज में, ये हो गया। उसके बाद एडमिशन हमें फिजिकल वेरिफिकेशन के थ्रू एडमिशन करा लेना होता है। हमारी ये वाली फ़ीस हो गई, कौन कौन सी फीस आई, रजिस्ट्रेशन फ़ीस हुई, रजिस्ट्रेशन फ़ी। उसके बाद हमने सिक्योरिटी मनी की थी सबमिट। उसके बाद क्या हुआ था, अब हमें स्कूल जो हमारे इस कॉलेज की जो एडमिशन फ़ीस होगी, कॉलेज एडमिशन फ़ी जो होगी वो सबमिट करनी होगी। जैसा कि शायद शायद जितने भी मैक्सिमम यूपी के कॉलेज में थर्टी सिक्स थाउजेंड है किसी में किसी में फोर्टी थाउजेंड है, किसी में थर्टी भी थाउजेंड है। तो ये सारी फ़ीस जितनी भी हर कॉलेज की वेरिएशन होता रहता है, लेकिन मैक्सिमम की थर्टी सिक्स थाउजेंड होती है। उसके हिसाब से हमें फ़ीस सबमिट करनी है और सबमिट करके जो है अपना एडमिशन पक्का हो जाता है। तो गाइस जितना मोटी मोटी बातें लगी मैंने ब्रोचर से आपको डिकोड कर कर बता दी हैं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है किसी भी तरह की तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज करते हैं, और मैं श्योरली अगर मैं देखूंगा तो उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट करूँगा। ठीक है। अब इंस्टाग्राम आईडी मेरी क्या है, इंस्टाग्राम आईडी है मेरी रैयान तुर्क सेवनटीन, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी, आप डायरेक्टली यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपको जो है हंड्रेड परसेंट जवाब देने की कोशिश करूँ। ठीक है, थैंक यू गाइस।